नमस्कार खबर बिहार देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ हैश्वरा दुबी और ब्लोटिन की शुरुबात करते हैं बड़ी खबर के साथ है कि राज्य सरकार उनके बैठकों की जासूसी करवा रही है तेजस्वी ने सरकार पर गंभीर आरोप लगाते हुए मदूबनी में कहा कि मेरी कारिकरता समवाद यातरा की बैठक के अंदर CID और स्पेशल ब्रांच वाले बैठ रहे हैं वो सब कुछ नोट कर रहे हैं उन्होंने जब कार दिखाया तो इसकी जानकारी मिली इससे ये साफ है कि मुक्यमंत्री ने तीश कुमार मेरी बैठक की जासूसी करा रहे है मुक्यमंत्री डरे हुए है हम लोगों का कारिकरम कि पर नजर रखी जा रही है तेजस्वी ने कहा कि इतना ही नहीं मुक्यमंत्री आपको तादे कि इतने ही नजर मुक्यमंत्री अगर आप राधियों पर रख दिये होते तो बिहार का law and order बहुत ही बहतरीन होता तेजस्वी के इस आरूप की बाद बिहार में सियासत तेज हो ही है आपको तमाम बयान सुनाएंगे लेकिन उससे पहले सुनिये तेजस्वी यदव ने क्या कुछ कहा है इस पार्टी की इंटर्नल बैठ लेकिन कुछ लोग जो है इल्ले का नाम नहीं ले दे तो बाद में पता चला कि वो स्पेशल ब्रांच और सीएडी के लोग है काड उन्होंने दिखाया बकाईदार तो मुख्य मंत्री पूरी तरीके से जासुसी करा रहे हैं यह साफ हो चुका है भैबीत है तरे हुए है कि किस प्रकार से हम लोगों का कारिकरम जो है चला है नजर रखी जारी है इतना ही नजर अपरादियों पर लख देते मुख मत्री जी तो आज बिहार का लॉए न ओर्र जो है बहुत ही बैतरी है वहें इस पर राजनतिक दलों की क्या कुछ प्रतिक्रिया सामने आई है आई आई आपको सुनाते हैं यश्यू यादोजी अस्पेसल ब्रांच आपके साथ रहता है आपकी सहमती से रहता है आपके साथ आपके यात्रा में रहते हैं आप अस्पेसल ब्रांच आपके लिए क्यों लगा जाएगा जब आपकी सहमती से वो रह रहे हैं और वो CID के द्वारा प्रतिन्यूक्त होते है जो प्रोटोकॉल के तहट आपके साथ रहते हैं जो जिनकी बर्दी भी अलग होती है सब को जानता है अब आप ज्यान क्यों दे रहा है मुझे समझ में नहीं आ रहा है और आप बंद कमरे में मीटिंग कर रहा है हौल में तो आपके कारे करता ही लिस्ट बनाते होंगे किसका प्रवेश होगा किसका नहीं होगा नेता परतिपक्त श्रीते जस्मी जादर जी आप क्यों भूल गया कि विहार कि आप नेता परतिपक्त है आप माप्याओं और एक सी धाराओं से सुसोभीत अपने लोगों का गुप्त जो बैठक कराते हैं उसमें CID के लोग इसलिए जा लेकिन मानेनिये मुख मंतरी आपके सुरक्षा कभी से ध्यान लगते हैं कि कहीं उसी में से कोई कुछ घरबड़ नहीं करते यह देखे केंदर सरकार और राज्य सरकार दोनों का यह है कि जब वो कमजोर स्थिती में होती है खासकर के भी जिसे यहां नितिश कुमार जी और दिल्ली में मोदी जी दिल्ली में मोदी जी कि EDCVI को आगे कर रहे हैं यहां यह जो है क्राइम ब्रांच और इल्लों को आगे कर रहे हैं इसका नीद में कारण यह है कि अंदर से घवडात है अंदर से इनको कुर्शी जाने के चिंता है जो कि अगला विधान से वाचुनाव तै कर देगा परस्थिती यह आ गई है कितन साथ जड़ चुके हैं सनी का रूख करते हैं सनी नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी आदव ने सीम पर एक बड़ा आरोप लगाया है और निशाना साथी वे कहा कि उनकी बैठोकू पर सीम नजर रख रहे हैं उनके कारिक्रम पर सीम नजर रख रहे हैं कितने सचाई देखते ह पत्रकार भी वहां मौजूद रहते हैं तो वो लोग चले जाते हैं लेकिन कुछ लोग रहते हैं जो नोट करते रहते हैं निशीत तोर पर अब इसको लेकर बिहार में सियासत तेज हो गई है और सत्ताधारी दल के जो लोग हैं उन्होंने सपष्ट किया है कि ये तो सुरक अच्छा में चूप न हो जाए और ऐसे में राष्ट्रिय जनतादल और कॉंग्रेस को एक मौका मिला और निश्ची तरपर कॉंग्रेस ने भी बिहार सरकार के बहाने केंदर सरकार प्रहमला बोला और कहा कि ED, CBI और Income Tax जैसी एजेंसियों का केंदर सरकार दुरूप योग कर रही है और बिहार में नितिश कुमार स्पेशल ब्रांच और CID का दुरूप योग कर रहे हैं ताकि विपक्ष जो चाल चल रही है विपक्ष जो रन्नीती बना रही है उस रन्नीतियों की जानकारी उन्ह टाइम टू टाइम मिलती रहें तेजस्वी आदव का सात्वा दिन है यात्रा का मुजफरपुर के विधान सभा में आज बैटक करेंगे कार करता के साथ नेताओं के साथ तो निशी तोर पर तेजस्वी की यात्रा में कई महत्पुन बाते होती होंगी किस तरीके से करता जुट रहे हैं पार्टी के कौन से लोग नराज है तो इन बिंदूओं पर तेजस्वी आदव गहन मंथन कर रहे हैं लेकिन निश्चित तोर पर अब ये जो कहीं न कहीं मामला है राजनीतिक माहौल राजनीतिक मामला बन चुका है और निश्चित तोर पर जाच एज अंतादल के रनीतियों का पता लगाया जा सके बिल्बू सनी लेकिन इन सब के बीच यहां पर ये भी जोना चाहेंगे कि जो सत्ता पक्ष है उनके तरफ से क्या कुछ पलक्टवार किया गया है क्या कुछ कहा गया क्यूंकि जाहिर सी बात है जिस तरह से अब बयान तेजस् देखने को भी मिलेगा कि जाते हैं कि कौन-कौन से लोग जाएंगे तो ऐसे में कहीं न कहीं उन्होंने राष्टिये जनतादल की नाकामी बता दिया है और नीरच कुमार ने सपस्ट कर दिया है कि यह तो आपकी नाकामी है आपके गुप्त मीटिंग में लोग चले जा रहे हैं आपको जानकारी नहीं है निश्च तो आपके कारिकरता और आपके ही नेता बनाते हैं तो निश्ची तोर पर यह प्रोटोकॉल का हवाला दिया गया है और कहीं प्रोटोकॉल भी यही कहता है कि जिस तरीके से आपके साथ सुरक्षा में जो जवान तैनात है उनकी जिम्मेदारी बनती है कि कहीं भी अगर कारिक्रम हो रहा है और आपके खिलाप अगर कोई सड्यांत रोड आ है आपकी जान को खत्रा है या आपकी सुरक्षा कैसे मजबूत की जाए इसको लेकर वो लोग अलग-अलग तरीके से सुरक्षा बेवस्था का लियर तयार करते हैं और वो लोग लगतार उन अगर इतना ध्यान बिहार में बढ़ते अपरात पर देंगे तो law and order सुधर जाएगा